वाकिंग 3 बाइ 4th of his usual speed, a person is 10 minutes late to his office and find his usual time to cover the distance. इसमें आपको एक आदमी है जो 3 बाइ 4th अपनी speed से चल रहा है, तो उसकी जो speed है वो 3 बाइ 4th है, मतलब वो पहले 4 की speed से चलता था, अब वो 3 की speed से चल रहा है. तो जब आप speed का ratio लेंगे तो आप हमेशा 4 is to 3 लेंगे, और time हमेशा speed के inversely proportional होता है, तो इसकी ratio आजाएगी 3 is to 4, तो अगर वो एक 10 minute में चलता है, तो वो 3, 30 minute में चलेगा, और 4 वो चलेगा 40 minute में, तो इस तरह के questions के लिए आपको pen चलाने की भी जरूरत नहीं है.